भारती रिजर्व बैंक की भूमिका भारती रिजर्व बैंक का जिक्र किस किस संदर्व में आया है? हमने देखा कि भारती रिजर्व बैंक का जिक्र कई बार आया है और इस ववस्था को बनाने एवं उसमें विश्वास बनाए रखने में उसकी अहम भूमिका है बैंकों की वेवस्था के कारण ही बैंक खाते मुद्रा का स्वरूप लेते हैं. अपनी जरूरतों के अनुसार हम नगत निकाल सकते हैं, एवं चेक दौरा लेंदेन कर सकते हैं. भारती रिजर्व बैंक यह ववस्था बनाये रखने के लिए बैंकों पर कई नियम लागू करवाती है उदाहरन के लिए बैंकों को अपने सभी डिपॉजिट का 4 प्रतिशत भारती रिजर्व बैंक के पास नगद में रखना होता है ताकि जरूरत पढ़ने पर उसके पास नगद की कमी न हो खातेदारों को मांगने पर नगद दिया जा सके इसके लिए वे अपने अनुभो अनुसार अलग से नगद रखते हैं इसी प्रकार बैंक को हर खातेदार के लिए एक लाग का डिपॉजिट भीमा करवाना होता है यदि बैंक किसी परिस्थिती में नहीं चल पाए तो इस भीमा का उप्योग कर सकते हैं कई बार बैंक के प्रती अफवाहें फैलती हैं कि बैंक घाटे में जा रहा है लोगों के पैसे सुरक्षित नहीं है ऐसी स्थिती में RBI को आगे आकर सम्हालना होता है क्योंकि बैंकों की निगरानी करना उसका दायत तो है भारती रिजर्व बैंक को यह भी सुनिश्चित करना होता है कि बाजार में रुपे एवं पैसों की कमी ना हो इसके लिए जरूरत के अनुसार वह सरकार से नोट छपवाने और सिक्के बनवाने की मांग करती है साथ ही सरकार को यह भी सुनिश्चित करना होता है कि बाजार में नकली नोट न चले इसलिए सक्त निगरानी भी रखनी पड़ती है भारती रिजर्व बैंक बैंक को द्वारा दिये जाने वाले रिण के लेन देन पर कई नियम लागू करती है उदाहरन के लिए कोई भी वानिजिक बैंक अपने मुनाफे के लिए संपत्ती का क्रेव इक्रे नहीं कर सकती यदि उसके पास कोई संपत्ती गिर्वी रखी गई है और कर्जदार रिण अदा नहीं कर पा रहा है तब ऐसी इस्थिती में बैंक उस संपत्ती को बेच कर अपनी रकम वसूल कर सकती है कुछ शेत्रों में जैसे की शेयर बाजार में बैंक सीमित पैसे ही लगा सकता है और लोगों द्वारा वापस नहीं किये जाने वाले रिण बहुत सीमित संख्या में है कई बार इसके लिए सकत कारवाही करने की भी जरूरत होती है बैंकिंग विवस्था में लोगों का विश्वास बना रहे इसके लिए कई तरह की निगरानी आवश्यक है दूसरी तरफ सरकार के नियमों के अनुसार कई छेत्रों को महतवपूर्ण माना गया है अर्थात रिंड देने के लिए प्रात्मिक्ता दी जानी चाहिए बैंकों पर दबाव बनाया जाता है कि वे इन छेत्रों के लिए रिंड दें वर्तमान में रिजर्व बैंक द्वारा कृशी, सिक्षा, आवास, छोटे उद्योक, निर्यात, आदिशेत्रों के लिए 40% रिण देने का आदेश है इस प्रकार सरकार की भूमिका बैंकिंग विवस्था को बनाय रखना है ताकि वा सुगम और सुरक्षित रहे इसके साथ साथ विकास की द्रिश्टी से रिण व्यवस्था को वंचित समू या शेत्रों तक पहुचाने का एहम लक्ष भी है